हेलो एवरीवन, आज डेट है twenty seventh of February 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel Volcano IAS Academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel Volcano IAS Academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PSC and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि हडसन बे को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था बेरिंग सी को लेकर के, तो बेरिंग सी को अगर मैप में व्यू करें तो रशिया और यहाँ पर अलास्का जो यूएस का पार्ट है उनके बीच में बेरिंग सी सिचुएटेड है। मीन्स रशिया और तो नॉर्थ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है वहाँ पर बेरिंग सी सिचुएटेड है दोनों के बीच में। यहाँ पर बेरिंग स्ट्रेट है, आप सभी को पता है, और बेरिंग स्ट्रेट को अगर हम माइन्यूट लेवल पर डिस्कस करें तो बेरिंग स्ट्रेट जो है वो चुक्सी सी और बेरिंग सी को आपस में कनेक्ट करने का काम करती है। लेकिन अगर वास्ट लेवल पर ओवरव्यू करें तो ये आर्कटिक ओशन को और पैसिफिक ओशन को आपस में कनेक्ट करती है और सेपरेट करती है रशिया और अलास्का जो यूएस का पार्ट है। The Hindu के फ्रंट पेज पर जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आप सभी को पता है रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक कर दिया, जिसकी वजह से वहाँ पर ग्राउंड लेवल पर, बेसिक लेवल पर बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। हमारे इंडिया के बहुत सारे स्टूडेंट जो है वहाँ पर फंसे हुए थे, जिसको लेकर के हमारी गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया कि उन सारे स्टूडेंट को जो भी रीजनल एरियाज़ में जो अदर कंट्रीज़ हैं उन सभी को ट्रांसफ़र करने की कोशिश की उन कंट्रीज़ तक, और फिर वहाँ के एयरबेसेस का यूज़ करते हुए उनको इंडिया में ट्रांसफ़र करने की कोशिश की जा रही है। और इसके लिए हमारी गवर्नमेंट ने ऑपरेशन गंगा लॉन्च किया है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लेंगे कि ऑपरेशन गंगा जो है वो किससे रिलेटेड है। अब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इसको लेकर के एक रेजोल्यूशन पास करवाने की कोशिश की यूएस और इसके साथ में यूएस और अल्बानिया जो कंट्री है इन्होंने मिलकर के इस रेजोल्यूशन को स्पॉन्सर किया। इसके अलावा अदर कंट्रीज भी इनके साथ में को स्पॉन्सर्ड के रूप में इन कंट्रीज का साथ दिया। अब इस वोटिंग, जब यहाँ पर वोटिंग की जानी थी तो इंडिया ने चाइना और यूएई के साथ में मिलकर के यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इस रेजोल्यूशन को स्पॉन्सर करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए वोटिंग हो रही थी, तो इंडिया ने इसमें एब्सटेन किया, मतलब बचे ना उन्होंने वोट में हाँ में ना ना में, बल्कि उन्होंने कोई भी किसी भी तरफ वोट नहीं दिया। मतलब इंडिया की जो बैलेंस्ड नेचर जो उन्होंने फॉलो किया अपनी डिप्लोमेटिक पॉलिसी में, उसको यहाँ भी रेगुलर रखा है। अब यहाँ पर 11 यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अगर टोटल मेंबर्स की हम बात करें तो आप सभी को पता है 15 मेंबर होते हैं, जिसमें 5 परमानेंट और 10 नॉन परमानेंट होते हैं। प्रेजेंट टाइम में इंडिया भी नॉन परमानेंट मेंबर्स के रूप में वहाँ पर है। तो 11 United Nation Security Council members ने तो सपोर्ट किया है इस रिजोल्यूशन को, रशिया ने यहाँ पर किया है अपनी वीटो पावर का यूज़, और 3 कंट्रीज इंडिया, यूएई और चाइना जो है उन्होंने किया इस वोटिंग से एब्सटेन।
अब यूएस जो है इस इशू को जनरल असेंबली में डिस्कस करने वाला है। उन्होंने बोला है कि इस इशू को हम general assembly, United Nation general assembly में लेकर जाएंगे और वहाँ पर इन सारे पॉइंट्स को कि जो भी आपने अटैक किया है वो गलत है, इसकी वजह से न सिर्फ यूक्रेन की जो पॉपुलेशन है वो इफेक्ट हुई है, बल्कि अगर हम ग्लोबली लेवल पर देखें तो इसका एक वास्ट इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो इसको जनरल असेंबली में अब डिस्कस किया जाएगा और उसमें क्या रिजल्ट निकल कर के आता है। हालांकि आज के जो फॉरेन पेज है उस पर बताया गया है कि यूएस ने रशिया के ऊपर कुछ सैंक्शंस लगाने की बात की है कि उनके ऊपर कुछ सैंक्शंस, स्ट्रिक्ट सैंक्शंस लगाए जाएंगे। हालांकि अगर हम देखें तो जब क्रीमिया का एनेक्स किया गया था तब भी इसी तरीके के सैंक्शंस लगाने, लगाए गए थे रशिया के ऊपर, लेकिन उनका कुछ एक बेहतरीन रिजल्ट नहीं निकल करके आया था। अब यहाँ पर बताया गया है, देखो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने फिर डिस्कस किया कि यूक्रेन के, यहाँ देखिए यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं उनके साथ में कि ये जो सिचुएशन है, ये जो कंफ्लिक्ट जो देखने को मिल रहा है, जो वॉर है, इसका इफेक्ट जो है वो यूक्रेन के ऊपर काफ़ी लंबे टाइम तक देखने को मिलेगा। वहाँ के जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है जो डिमोलिश हुए हैं, इसकी वजह से हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने अपनी डीप एंग्विश को एक्सप्रेस किया है कि जिन लोगों की लाइफ गई है, जो प्रॉपर्टी इस कन्फ्लिक्ट में जिन लोगों ने अपनी जान गंवाई है, जो प्रॉपर्टी का लॉस हुआ है यूक्रेन को, उसके लिए इंडिया अगर हम देखें तो इंडिया वैसे अगर चाह, इंडिया चाहता है कि ये वॉर ना हो, क्योंकि सभी को पता है कि अगर वॉर होता है तो हर कंट्री जो है वो इसके इनडायरेक्टली डायरेक्टली जो है इस वॉर की सिचुएशन में इससे इफेक्ट होएगा ही होएगा। और अभी प्रेजेंट टाइम में तो आप सभी को पता है कि कोविड की वजह से हर कंट्री की जो इकोनॉमी है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन है, तो कोई भी नहीं चाहता कि ये वॉर हो। और इस तरीके के जो इशू है, इंडिया ने तो पहले भी अपनी तरफ से बात बोला है कि देखो जो भी ये इस तरीके के इशू है उसमें हमें वॉर जैसे सिचुएशन को तो दूर करना चाहिए और एक ऑनेस्ट ट्रांसपेरेंट तरीके से एक डिस्कशन होना चाहिए ताकि ये जो इशू है इन कन्फ्लिक्ट को सॉल्व किया जा सके। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट बोला कि मेडिकल की मेडिकल की स्टडी करने के लिए हमारे बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं, जिसमें हम बहुत सारा हमारे इंडिया का जो मनी है वो फॉरेन को ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला कि क्या हमारे स्टेट मिलकर के प्राइवेट सेक्टर के साथ में मिलकर के ह्यूज क्वांटिटीज़ में यहाँ पर हम मेडिकल कॉलेजेस डेवलप नहीं कर सकते, ताकि अगर मेरा पैरामेडिकल की स्टडी करनी है या डायरेक्ट मेडिकल की कंप्लीट स्टडी करनी है तो जो स्टूडेंट्स हैं उनको बाहर जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर ना जाना पड़े, बल्कि इंडिया में ही सारी फैसिलिटीज़, सारी, सारे इंफ्रास्ट्रक्चर उनको अवेलेबल हो, वो इंडिया में ही रुके, यहीं पर अपने स्टडी को कंप्लीट करें, ताकि हमारे यहाँ पर मेडिकल सेक्टर में जो एक तरीके से स्टाफ की काफ़ी कमी है वो कम, उसको हम दूर कर सकें, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में अपने आप को और ज़्यादा मोर पावरफुल बना सकें। क्योंकि कोविड के टाइम में हमने देखा था इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी की वजह से भी बहुत सारे जो केसेज है वो डेथ में, मतलब बहुत सारे जो लोग हैं उनको इंफ्रास्ट्रक्चर ही ढंग से नहीं मिल पाया, मेडिकल सुविधा ही फैसिलिटीज़ नहीं मिल पाई, जिसकी वजह से उनकी कोविड की वजह से डेथ हो गई थी। तो मेडिकल एजुकेशन को हमें प्रमोट करना है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उनको हमें डेवलप करना है ताकि हेल्थ फैसिलिटीज़ को हम वर्ल्ड क्लास लेवल तक की बना सकें। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, वेस्ट बंगाल में रेगुलर आप डिस्कस कर रहे हो कि वहाँ के गवर्नर और गवर्नमेंट के बीच में तो रेगुलर टसल चलता रहता है। अब पहले तो क्या हुआ था कि वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने बोला कि भाई 7 मार्च से हम चाहते हैं कि जो हमारी लेजिस्लेटिव असेंबली है उसका नया सेशन स्टार्ट हो, बजट सेशन स्टार्ट हो, हम उसमें डिस्कशन करेंगे। ओके, अब लेकिन गवर्नर ने इस चीज़ को स्ट्रक डाउन कर दिया। उन्होंने बोला कि सिर्फ चीफ मिनिस्टर ने बोला है, मेरे को तो chief minister with council of minister के साथ में कुछ एड एंड एडवाइस देगा तब जाके मैं उस रिकमेंडेशन को मानूंगा। बाद में जो चीफ मिनिस्टर के साथ में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने भी इस बात के लिए बोला है कि 7 मार्च से हमारा जो सेशन है वो स्टार्ट हो। अब उसमें प्रिंटिंग एरर आ गया कि टू पी एम लिखना था और टू ए एम लिखा गया। अब इसको लेकर के जो गवर्नर को बोला भी गया कि ये तो प्रिंटिंग एरर है, तो गवर्नर ने बोल दिया कि नहीं भाई, council of minister with chief minister ने मेरे को तो बोला है, मैं तो इसी के ऊपर अप्रूवल दूंगा, अब आप दोबारा से रिकमेंडेशन दो तो उसमें कुछ चेंज हो सकता है। तो आप देख रहे हो कि गवर्नर जो है वेस्ट बंगाल की इलेक्टेड गवर्नमेंट और गवर्नर के बीच में काफ़ी टसल वहाँ पर चलता रहता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है पेज नंबर 7 पर। यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है, अभी हमने लगभग 2 डेज अर्लियर हमने डिस्कस किया था कि हमारे इंडिया की जो एयरफोर्स है वो बहुत सारी जो एक्सरसाइजेज हैं उनमें पार्टिसिपेट करेगी, हमारे इंडिया की जो आर्मी है वो भी एक्सरसाइजेज में पार्टिसिपेट करेगी, नेवी पार्टिसिपेट करेगी। तो यहाँ पर एक मल्टी नेशन एयर एक्सरसाइज होने वाला था जिसको कोबरा वॉरियर के नाम से जानते हैं। इसमें NATO countries, Belgium, UK, US, इसके साथ में स्वीडन, सऊदी अरेबिया जो है वो इसमें पार्टिसिपेट करने वाले थे और मार्च में ये एक्सरसाइज कंडक्ट होने वाली थी। इसमें इंडियन एयरफोर्स भी पहली बार इस कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज को ज्वाइन करने वाला था। लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में क्या हुआ कि रशिया के ऊपर, रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक कर दिया, तो इसकी, इसको एक तरीके से बैकग्राउंड मानते हुए ये जो भी एक्सरसाइज है इसको कैंसिल कर दिया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, तो देखो ये कोबरा वॉरियर जो है ये इंपॉर्टेंट वर्ड है और आपकी न्यूज़ में है, ओके, तो आपको पता होना चाहिए इससे related basic facts. Next important article है यहाँ पर हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है C V N sorry N V Ramana, उन्होंने ये बात बोला है कि हम चाहते हैं कि जो भी हमारी वैकेंसीज है, चाहे हाई कोर्ट हो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, उन वैकेंसीज को हम जल्दी से जल्दी फिल करें, क्योंकि हमारे पास में केसेस का इतना पाइलअप है कि उन सभी को सॉल्व करने के लिए ना सिर्फ हमें हमारी वैकेंसीज को भरना होगा बल्कि और ज़्यादा जो संख्या है नंबर्स ऑफ जजेस की हमें इंक्रीज़ करनी होगी। इसके अलावा हमें जो एक्सपर्ट्स हैं उनको भी इंक्लूड करना होगा जुडिशरी में, ताकि बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वो हाई कोर्ट लेवल पर ही सोल्व हो जाए।
जैसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, इन सभी को सॉल्व करने के लिए एक्सपर्ट्स की ज़रूरत है और जुडिशरी में जब इनका इंसर्ट होगा तभी जाकर के हाई कोर्ट पे इन सारे इश्यूज को हम सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ देखिए पेज नंबर नाइन पर, यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है आप सभी को पता है जम्मू एंड कश्मीर यूटी जो है वहाँ पर डिलिमिटेशन कमीशन बनाया गया था रंजना देसाई की अध्यक्षता में। अब जो डिलिमिटेशन कमीशन है उन्होंने अपनी तरफ से कुछ रिकमेंडेशन दी, वहाँ पर सेवन सीट्स को इंक्रीज़ किया, जिसमें सिक्स सीट जो है वो जम्मू वाले रीजन में, वन सीट जो है वो कश्मीर वाले रीजन में। अब यहाँ पर नेशनल कांग्रेस जो है उन्होंने आरोप लगाया है कि जो फाइव मेंबर्स की एक पैनल बनाया गया था जो डिलिमिटेशन कमीशन की जो भी रिकमेंडेशन आएगी उनको आप ओवरव्यू करोगे और उसमें जो भी अपनी तरफ से इंसर्ट किया जाना है वो सारी बातें वहाँ पर बताई जाएंगी। तो यहाँ पर ये बोला गया है एनसी के द्वारा कि बीजेपी के जो भी एमपी हैं उनकी जो प्लानिंग है उसको सपोर्ट करने की कोशिश की गई है डिलिमिटेशन पैनल के द्वारा। फेवर किया गया है कि बीजेपी ने रिकमेंडेशन दी कि यहाँ पर एससी के लिए, यहाँ पर एसटी के लिए, यहाँ पर जो जो एरिया है उसको इतना डिमिनिश कर दो, इतना इंक्रीज कर दो, ये जो एरिया है उसको इसमें इंक्लूड कर दो, इस असेंबली में, असेंबली सीट में इंक्लूड कर दो, इसको काट करके दूसरे में इंक्लूड कर दो। तो यहाँ पर ये बोला गया है, आरोप लगाया गया है कि बीजेपी ने जो अपनी प्लानिंग बताई उसी के अकॉर्डिंग वर्क किया है डिलिमिटेशन कमीशन ने। ये जो डिलिमिटेशन कमीशन बना था इसमें इनके अलावा जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, इसके अलावा जम्मू कश्मीर के जो election state UT election commissioner है वो इसके मेंबर थे। थ्री मेंबर बॉडी थी ये। इसमें ये भी बोला जाता है कि डिलिमिटेशन कमीशन अपना जो भी रिजल्ट डिक्लेयर करता है उसको आप कहीं चैलेंज नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि आप उसको हाई कोर्ट में लेकर के चले जाओ कि अच्छा ये तो हमारे अकॉर्डिंग नहीं हुआ तो आप इसमें चेंज कीजिए। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, राज्यसभा मेंबर जो है जो महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं उन्होंने ये बोला है कि हम क्या करेंगे, हंगर स्ट्राइक करेंगे। और हंगर स्ट्राइक उन्होंने स्टार्ट कर दी कि मराठा कोटा जो हमने अवेल किया था हमारे महाराष्ट्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली ने, उसको रेगुलर कीजिए और उसके लिए पार्लियामेंट जो है वो रूल रेगुलेशन बनाए, एक्ट बनाए जिसके तहत जो मराठा कोटा है वो दिया जा सके। ये जो मराठा कोटा है वो न्यूज़ में रहा था क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया था। अगर हम डिस्कस करें तो ये है क्या, 2018 में मराठा कम्युनिटी को रिजर्वेशन देने की कोशिश की गई थी महाराष्ट्रियन गवर्नमेंट के द्वारा। उन्होंने ये बोला था कि सिक्सटी, सिक्सटीन परसेंट जो है वो रिजर्वेशन दिया जाए महाराष्ट्रियन, महाराष्ट्र में जो भी जॉब है, जो भी एजुकेशन सेक्टर्स हैं उन सभी में। बाद में ये जो चीज़ है इसको चैलेंज किया गया बॉम्बे हाई कोर्ट में, और फिर बॉम्बे हाई कोर्ट ने ये किया कि देखो बॉम्बे हाई कोर्ट ने जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने ये बोला कि हमने जो socially and educationally backward class जो है उसके बेसिस पर हमने ये रिजर्वेशन दिया है। मतलब मराठा कम्युनिटी जो है वो सोशली और एजुकेशनली काफ़ी बैकवर्ड है, तो हमें इक्वलिटी उसको देना है, इसलिए ये जो रिजर्वेशन है वो दिया जा रहा है। क्योंकि देखो 1992 में इंदिरा साहनी केस होता है और इंदिरा साहनी केस में ये कैप डिसाइड गई थी, की गई थी कि रिजर्वेशन जो है वो मोर देन 50% नहीं होना चाहिए, मैक्सिमम 50% तक रिजर्वेशन होना चाहिए ओवरऑल रिजर्वेशन मिला करके, ओके। लेकिन आप इसको, आप इसको क्या नहीं कर सकते, एक्स्ट्रा नहीं कर सकते। सिर्फ कुछ, कुछ ऐसी कंडीशन बताई गई थी कि कुछ ऐसे एक्सेप्शनल केसेस जहाँ पर लगता है कि सोसाइटी में ये सेक्टर जो है वो काफ़ी नीचे है और इसको अगर हम इक्वलिटी देना है तो रिजर्वेशन तो देना होगा, और मान लो पहले से वहाँ पर 50% रिजर्वेशन है और उनको आपको एक्स्ट्रा रिजर्वेशन देना है तो उसके लिए छूट दी गई थी, लेकिन नॉर्मल केसेज में आप मोर देन 50% जो रिजर्वेशन नहीं दे सकते हो। तो बॉम्बे हाई कोर्ट ने बोला कि देखो भाई आपने 16% जो किया है ना उसको हम कम करके कर देते हैं, एजुकेशन में तो 12% मराठा कम्युनिटी को और जॉब्स में दे देते हैं 13%। अब ये जो रिजल्ट आया, जैसे ही मराठा स्टूडेंट्स को ये कोटा अवेल हुआ एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में और जॉब में, इस एक्ट को इम्प्लीमेंट किया गया, तो बाद में ये जो सुप्रीम कोर्ट में इस रिजल्ट को ले जाया गया और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर लगा दिया स्टे और फिर बोल दिया गया कि सीजीआई जो है उनकी एक लार्जर बेंच जो है इसका रिजल्ट लाएगी, इसके ऊपर डिस्कशन करेगी। अब यहाँ पर ये इंदिरा साहनी जजमेंट जो हम डिस्कस कर चुके हैं उसके बारे में बताया गया है। मराठा कोटा के बारे में प्रॉब्लम यही है कि 50% की जो सीलिंग है उसको तोड़ा जा रहा है। कोर्ट ने ये भी बोला कि आप सेपरेट रिजर्वेशन दे करके जो आर्टिकल 14 जो हमारा है उसको ख़त्म कर रहे हो। महाराष्ट्रियन गवर्नमेंट का ये आर्ग्यूमेंट था कि अगर इंदिरा साहनी केस को अगर ओवरव्यू किया जाए सुप्रीम कोर्ट की एक लार्जर बेंच के द्वारा तो हो सकता है कि इसमें भी कुछ चेंज देखने को मिले, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने 1992 के जजमेंट को रिविजिट करने से मना कर दिया और उन्होंने बोला कि ये कॉन्स्टिट्यूशनली रिकॉग्नाइज है, हमें पता है कि 50% की सीलिंग क्यों लगाई गई थी और ये किस लिए हमारे लिए ज़रूरी है। अब देखो ये जो मराठा जो है, मराठा के बारे में जो एक्सेप्शनल केसेस जो हैं, हमने बोला ना कि 50% की जो सीलिंग है उसको ब्रीच कर सकते हो आप एक्सेप्शनल केसेस में, लेकिन मराठा में ये नहीं हो सकता क्योंकि मराठा कम्युनिटी जो है एक डोमिनेंट फॉरवर्ड क्लासेज है और नेशनल लाइफ में एक मेन स्ट्रीम में आती है। मतलब ऐसा नहीं है कि किसी ऐसे बैकवर्ड एरिया में रहती है, उनके पास तो बेसिक इंस्टीट्यूशन नहीं है, बेसिक फाउंडेशन चीज़ें नहीं है, इस कारण उनको ज़रूरी है। तो इसलिए ये इस चीज़ को स्ट्रक डाउन किया गया कि भाई वो पहले से उनकी क्वालिटी लाइफ काफ़ी अच्छी है, फिर आप उनको बोल रहे हो कि वो तो हम एक्सेप्शन केसेस के बेसिस पर उनको रिजर्वेशन देने की बात कर रहे हैं। तो ये जो मराठा कोटा जिसको लेकर के स्ट्रक डाउन किया गया, अब चाहते हैं कि इसको लेकर के पार्लियामेंट एक्ट बना दे और पार्लियामेंट एक्ट बना करके इस ये जारी जो चीज़ें हैं उसको इम्प्लीमेंट करने के काम किया जाए। 2018 में एक एक्ट पास किया गया जिसके through national backward classes commission pass हुआ, बनाया गया और इसमें जो प्रेसिडेंट है उसको पावर दी गई कि बैकवर्ड क्लासेस को नोटिफाई करने की आपके पास में पावर है। इसके अलावा जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो इसको लेकर के एक्ट बना सकती है, रूल्स रेगुलेशन बना सकती है। हालांकि जो स्टेट्स है उन्होंने बोला कि हमारी जो पावर है इसके थ्रू डाइल्यूट करने की कोशिश की जा रही है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, यहाँ पर जो आर्टिकल है वो चीता को रीइंट्रोड्यूस करने की बात की जा रही है। हमारी जो एक्सपर्ट टीम है उन्होंने लास्ट वीक नामीबिया विजिट किया था और एक मेमोरेंडम पास करने की, साइन करने की कोशिश की गई थी कि वहाँ से ट्रांसफ़र किया जाएगा ये जो चीता है उनको। ओके, नामीबिया के एक कंजर्वेशन सेंटर की ये इमेज है और यहाँ से इनको इंडिया की जो भी इनके रिलेटेड, इनसे रिलेटेड जो भी सिचुएशन कंडीशन जहाँ पर बेस्ट रहेंगी उन नेशनल पार्क में इनको रीइंट्रोड्यूस किया जाएगा। अब यहाँ पर ये बताया गया है कि wild life institute of India की जो एक्सपर्ट हैं वो मध्य प्रदेश से, इसके अलावा Indian forest department, wild life institute of India, इन सभी ने नामीबिया विजिट किया और मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को जो है साइन किया और ट्रांसफ़र करने की जो भी चीज़ें हैं उनको फाइनल करके आए हैं। हालांकि प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो इसमें जो भी, जो भी हमारे ऑफिसर्स यहाँ से विजिट किया था उन्होंने बताया कि हमने बहुत सारे जो चीताज हैं उनको वहाँ पर देखा और जल्दी हम इसके लिए वर्क करेंगे। हमारे जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर भूपेंद्र यादव जो हैं उन्होंने अपनी नाइनटीन्थ मीटिंग में नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की नाइनटीन्थ मीटिंग में ये बोला कि चीता जो है वो इंडिया में, इंडिपेंडेंट इंडिया में एक्सटिंक्ट स्टेज पे है और जल्द ही इनको इंडिया में रिटर्न किया जाएगा। तो यहाँ पर देखो कुछ important fact national tiger conservation authority के बारे में बोला गया है, तो उससे रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स हम देख लेते हैं। एनटीसीए एक स्टेचुरी बॉडी है और ministry of environment forest and climate change के अंडर आती है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के जो प्रोविजंस हैं उनको इनेबल करने के लिए इसको कंस्टिट्यूट किया गया था। 2006 में इसको अमेंड किया गया और टाइगर कंजर्वेशन के लिए को स्ट्रेंथन करने के लिए ये सारी काम, ये जो एनटीसीए जो अथॉरिटी है वो वर्क करती है। सेकेंड बात आती है wild life institute of India की। Wild life institute of India एक ऑटोनोमस नेचुरल रिसोर्स सर्विसेज है जो ministry of environment forest climate change government of India के द्वारा के अंडर आती है और 1982 में इसको बनाया गया था। ये जो इंस्टीट्यूट है वो देहरादून बेस्ड है इंडिया में। ओके, और नामीबिया के मैप को हम व्यू कर लेते हैं तो जो हमारा अफ्रीका कॉन्टिनेंट है वहाँ पर नामीबिया जो कंट्री है वो सिचुएटेड है। और नामीबिया कंट्री को अगर हम देखें तो इसकी जो बॉर्डर है वो अंगोला, जाम्बिया और बोत्सवाना जो कंट्रीज हैं उनके साथ में मिलती है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पर देखिए, हमारी जो गवर्नमेंट है उन्होंने वर्क किया था कि हमारे जो भी हेल्थ सेक्टर्स हैं उन सभी को हम आपस में रिलेट कर सके, एक नेशनल रोल आउट बनाया जाए। उसके लिए उन्होंने स्कीम बनाई आयुष्मान भारत डिजिटल स्कीम, जो ministry of health and family welfare के अंडर इसको बनाया गया और नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो है उसको इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी की पावर दी गई आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को इम्प्लीमेंट करने की। तो यूनियन गवर्नमेंट जो है उन्होंने कोशिश की है कि डिजिटल हेल्थ सॉल्यूशन जो है वो across health health care system में हम एक चीज़ को इम्प्लीमेंट कर सके। तो इसके लिए क्या किया है गवर्नमेंट ने ये बोला है कि टेक्नोलॉजी के साथ में मिलकर के हमने कोविन, आरोग्य सेतु, ई संजीवनी जो ऐप है वो अच्छे से हमारे यहाँ पर वर्क कर रहे हैं। तो क्यों ना हम कुछ ऐसे नंबर्स, जब भी कोई पर्सन यहाँ पर ये जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन जो है इसके अंदर अपने आप को रजिस्टर करता है तो कुछ नंबर्स उनको दिए जाते हैं। उन नंबर्स को गवर्नमेंट जो है वो लिंक करवाने की बात की रही है, कर रही है ताकि लोगों के जो डिजिटल हेल्थ रिकॉर्ड है वो मिल पाए। इसके बेसिस पर गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी बना पाए। जो भी इशूज है, जिन डिजीज़ की ज़्यादा संभावना देखी जा रही है उसके अकॉर्डिंग हम अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर सकें। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल फोरेन पेज पर है। यहाँ पर रशिया यूक्रेन जो इशू है, वॉर जो है, उसी को लेकर के यहाँ पर बताया गया है। शो किया गया है कि किस तरीके से वहाँ पर जो भी कंस्ट्रक्शंस हैं वो डिमोलिश हुआ है। इसके अलावा फ्रांस ने रशिया की जो शिप है उसके को सीज कर लिया है कि ईयू के जो सैंक्शंस हैं उनके अकॉर्डिंग उनको वायलेट किया है रशिया ने, इसलिए इनकी ये जो शिप है उसको सीज किया जाता है। यूएस ने भी रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाने की बात कर दी है। यहाँ पर हमने कल भी डिस्कस किया था कि देखो जब भी वॉर जैसी सिचुएशन क्रिएट होती है तो रिफ्यूजी की जो समस्या है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है। तो यूक्रेन के जो लोग हैं वो निकल करके ईयू बॉर्डर्स पर और इसके अलावा जो अदर कंट्रीज़ है उनमें एंट्री यहाँ पर कर रहे हैं। यहाँ पर अफगानिस्तान से रिलेटेड न्यूज़ है कि अफगानिस्तान यूनिवर्सिटी जो है जब से तालिबान ने वहाँ पर टेक ओवर किया है उसके बाद में लगभग छः महीने बाद में वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ ओपन हो रही हैं। और पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है वहाँ पर कुछ क्लैश देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से लगभग दो दिन से उनकी जो बॉर्डर है वो बंद कर दी गई है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है साइंस पेज पर। यहाँ पर ये बोला गया है कि अगर कोई, कोई भी स्मॉल एनिमल, जिसको आप जैसे कि फ्रूट फ्लाई है, अगर वो उनके कुछ एनिमीज़ हैं तो ये माना गया, ये देखा गया कि वो जो, जो भी स्मॉल एनिमल है उनमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रोंगर वो देखने को मिले। इस तरीके के in host pathogen systems it is interesting to study how the resistance to a pathogen evolves in the case of host and virulence towards the host evolves in the case of a pathogen. यहाँ पर देखिए इस तरीके से उनको लगता है कि हमारा कोई एनिमी है तो उनमें जो भी पावर है वो ज़्यादा स्ट्रोंग बन करके सामने आई है। यहाँ पर ट्रीज़ के बारे में बता रखा है कि जो ट्रीज़ हैं अगर हम देखें तो जैसे कि फॉरेस्ट एरिया है तो फॉरेस्ट एरिया जो डेंसली एरिया है वहाँ पर एक ट्री की जो ग्रो है वो काफ़ी कम होती है कंपैरिजन टू जो एज वाले एरिया में जो ट्रीज़ हैं। ओके, यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जो ट्रीज़ जो एज वाले एरिया में, किनारे वाले एरिया में जो ट्रीज़ होते हैं वहाँ पर जो भी उनकी लीफ होती है उनकी डाउनफॉलिंग जल्दी होती है, जिसकी वजह से जो कार्बन उनमें स्टोर रहता है वो जल्दी से डिग्रेड होकर के जो कार्बन डाइऑक्साइड जो उनमें मतलब सिंक होती है वो रिलीज़ हो जाती है। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि देखो हम हमारे बहुत सारे कंस्ट्रक्शन के लिए जो ट्रीज़ को काट रहे हैं, अब ट्रीज़ को हम काट रहे हैं लेकिन उसकी वजह पर हम क्या कर रहे हैं, प्लांटेशन कर रहे हैं, लेकिन वो प्लांटेशन जो है, जो एक हाईली डेंसिटी डेंसिटी वाले फॉरेस्ट है उनको कभी भी रिप्लेस नहीं कर सकता है। तो इसके लिए गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए कि जो भी हमारे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ हैं वहाँ पर इस तरीके के हमारे जो फॉरेस्ट एरिया हैं उनको रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इससे हमारे जो एनवायरनमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होता है। यहाँ पर जो हमारी रिपोर्ट आती है हर दो साल में फॉरेस्ट रिपोर्ट, उसके बारे में बताया गया है कि अभी हमने देखा कि फॉरेस्ट रिपोर्ट में हमारा जो एरिया है उसको इंक्रीज़ होता हुआ दिखाई दिया है, लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि जैसे कि हमारे जो टी प्लांटेशन है या फिर जैसे हमारे मैंगोज़ के ऑर्किड है या कुछ और भी हमने बागान जो इम्प्लीमेंट किए हैं उनको भी हम फॉरेस्ट कवर में इंट्रोड्यूस करते हैं और इसकी वजह से फॉरेस्ट कवर इंक्रीज़ होता हुआ दिख रहा है। लेकिन अगर हम ग्राउंड लेवल पर जा कर के देखें तो जो डेंसली फॉरेस्ट हैं उनकी संख्या काफ़ी कम होती जा रही है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर ट्वेल्व एफ ए क्यू पर। यहाँ पर आज संडे है, एडिटोरियल पेज नहीं आता, लेकिन यहाँ पर जो news काफ़ी ज़्यादा news में रही पूरे वीक में, उन सभी के बारे में यहाँ पर एक वास्टली तरीके से अच्छे से यहाँ पर डिस्कस किया जाता है। तो सबसे पहले रशिया यूक्रेन कन्फ्लिक्ट को हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। इस आर्टिकल में पहले तो यहाँ पर मैप के थ्रू ये शो कर रखा है कि यूएसएसआर 1991 में किस तरीके से यूएसएसआर का फॉलिंग होता है, कैसे यहाँ पर जो उसके मेंबर कंट्रीज़ हैं वो अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देते हैं। तो सबसे पहले लिथुआनिया जो कंट्री है उन्होंने अपने आप को यहाँ पर डिक्लेयर किया था, जो बाल्टिक कंट्रीज़ के रूप में सिचुएटेड है। इसके बाद में अगर हम देखें तो आपको ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ जो हैं, जिनके साथ में हमारे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ने अभी कुछ टाइम पहले डिस्कस भी किया था, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, तजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ये सभी जो हैं वो पहले यूएसएसआर के पार्ट थे, लेकिन बाद में ये अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देते हैं। और यहाँ पर ये बताया गया है कि यूक्रेन जो है वो सीआईएस, यूएसएसआर का जब डिसइंटीग्रेशन होता है और जब ये इंडिपेंडेंट कंट्रीज बन जाते हैं तो यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन बनता है CIS, Commonwealth of Independent States. मतलब एक तरीके से आप ये मान सकते हो कि यूएस, यूएसए का जो फेडरल स्ट्रक्चर है उससे थोड़ा सा लूज, मतलब अपने आप को इंडिपेंडेंट भी रखो और कुछ पॉइंट्स के ऊपर आप अपने आप को एक तरीके से कोलेब्रेशन में भी काम कर सकते हो। तो ये ऑर्गेनाइजेशन बना जिसकी फाउंडेशन रखी थी यूक्रेन कंट्री ने, लेकिन बाद में अगर ये देखा जाए तो यूक्रेन ने कभी भी इसको क्या नहीं किया, रेटिफाई नहीं किया है C S I R, C I S जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके चार्टर को। और इसके अलावा सी एस टी ओ जो ऑर्गेनाइजेशन है, कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, उसको भी कभी भी ज्वाइन नहीं किया यूक्रेन ने। और फिर 2008 में जाकर के यूक्रेन अपनी इच्छा व्यक्त करता है कि हमें तो नाटो ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ना है। तो सबसे बड़ा मेजर प्रॉब्लम ही यही है, फाउंडेशन प्रॉब्लम ही यही है कि नाटो ऑर्गेनाइजेशन का एक्सपेंशन।
यहाँ पर ये बताया गया है कि अभी कुछ टाइम पहले रशिया के जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने 1917 की जो बोल्शेविक रिवॉल्यूशन हुआ था उसमें जो लीडर्स थे उनको कंडेम किया है कि हिस्ट्री में अगर हम देखें तो लेनिन के जो आइडिया है वो इस कंट्री को बिल्ड करने में और इस कंट्री की जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं उनको डाइल्यूट करने में उस टाइम की जो भी रिवॉल्यूशन थी, इसके अलावा उस टाइम के जो भी आइडियाज़ थे उन्होंने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। उनके जो भी आइडियाज़ थे वो सबसे बड़ी मिस्टेक थे यूएसएसआर के लिए और बहुत ही बड़ी मिस्टेक, मतलब जिनको माफ़ ही नहीं किया जा सकता ऐसी मिस्टेक है जिसकी वजह से यहाँ देखो Lenin's principle of state development were not just a mistake, they were worse than a mistake. Okay, मतलब इतनी भयंकर मिस्टेक है जिसकी वजह से ये सारे इफेक्ट यूएसएसआर को देखने मिले। तो यहाँ पर बताया गया है कि यूएसएसआर का कोलैप्स कैसे हुआ। हम सभी को पता है कि जो अफगानिस्तान वाला एरिया जो था उसके ऊपर पहले यूएसएसआर का एक तरीके से कब्जा था। यहाँ पर यूएसएसआर ने अपने ट्रूप्स को भेज रखा था, लेकिन बाद में अगर हम देखें तो यूएस, पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया ने मिलकर के यहाँ पर यूएसएसआर को बैक कर दिया। जैसे ही यूएसएसआर यहाँ से रिट्रैक्ट होता है, यूएसएसआर का जो इंटीग्रल पार्ट है वहाँ पर प्रोटेस्ट होना स्टार्ट हो जाता है और सबसे पहले Soviet backed communist regime in eastern Europe में ये कोलैप्सिंग होना स्टार्ट होती है, क्योंकि कोल्ड वॉर का उस टाइम तक एंड हो जाता है और उसके बाद में यहाँ के जो इसके पार्ट थे उनमें कुछ प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाती है। पोलैंड से प्रॉब्लम्स होना स्टार्ट होती है और ये जो पोलैंड है वहाँ पर हेडक्वार्टर था सोवियत लेड वार्सा पैक्ट का। वार्सा पैक्ट जब नाटो ऑर्गेनाइजेशन बना था उसी टाइम कुछ और ऑर्गेनाइजेशन यूएस यूएसएसआर ने भी बनाने की कोशिश की थी, तो उसका हेडक्वार्टर था पोलैंड में। तो यहाँ से प्रोटेस्ट होना स्टार्ट होता, फिर अदर अदर कंट्रीज तक एक्सपेंड हो जाता है और फिर नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम में सबसे पहले अगर हम देखें तो लिथुआनिया अपने आप को यहाँ पर इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देता है। उसके बाद में जो अदर कंट्रीज़ है वो एक के बाद में एक जो है वो यहाँ पर अपने आप को इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ के रूप में डेवलप कर देते हैं। 1992 में यूएसएसआर जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन बनाने की कोशिश करता है, सीआईएस ऑर्गेनाइजेशन, और यहाँ पर कुछ कंट्रीज जो हैं जो इंडिपेंडेंट हो जाते हैं यूएसएसआर से वो इसमें जुड़ भी जाते हैं। लेकिन नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम में अगर हम देखें तो जर्मनी का रीयूनिफिकेशन हो जाता है और उसके बाद में दोबारा से नाटो ऑर्गेनाइजेशन अपने आप को एक्सपेंड करना स्टार्ट कर देता है। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि जैसे ही नाटो ऑर्गेनाइजेशन अपने आप को एक्सपेंड करना स्टार्ट करता है, कुछ टाइम के बाद में जो यूएसएसआर के पार्ट थे जो कंट्री, वो धीरे धीरे नाटो ऑर्गेनाइजेशन में जुड़ने लग जाते हैं और रशिया के जो बिल्कुल रीजनल एरियाज तक जो नाटो ऑर्गेनाइजेशन है वो अपनी पहुंच बना लेता है। लास्ट में अगर हम देखें तो 2008 की बात है जब जॉर्जिया और ये यूक्रेन जो है उन्होंने भी अपनी तरफ से ये कोशिश की कि हम भी नाटो ऑर्गेनाइजेशन में जुड़ेंगे। तो लेकिन यहाँ पर लास्ट में ये बोला गया कि देखो नाटो ऑर्गेनाइजेशन में जैसे उन्होंने जुड़ने की बात की, रशिया ने अपनी तरफ से कुछ वॉर ट्रूप्स को जॉर्जिया के ऊपर अटैक किया और ये बोला कि वहाँ पर हम कुछ इंडिपेंडेंस, कुछ सेपरेटिस्ट मूवमेंट है उनको सपोर्ट करने के लिए ट्रूप्स को हमने यहाँ पर एनक्रोच किया है। और सेम इसी तरीके का अभी हमने इशू देखा, इससे पहले भी 2014 में जो क्रीमिया का जो रीजन है उसको एनेक्स कर लिया था रशिया ने, तब भी यही कारण था कि नाटो ऑर्गेनाइजेशन में जुड़ने का कोशिश की जा रही थी यूक्रेन के द्वारा। और यूएसए तो चाहता है कि यहाँ पर जो ज़्यादातर जो कंट्रीज़ हैं वो नाटो ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर बने। अब इसको लेकर के जब नाटो ऑर्गेनाइजेशन के साथ में उनकी कनेक्टिविटी इंक्रीज हो रही थी तभी जाकर के अब रशिया ने क्या किया है, डोनबास रीजन के दो दो रीजन जो हैं उनको रिकग्निशन देने की कोशिश की है और वहाँ पर रशिया ने क्या करना स्टार्ट किया, डोनबास रीजन में जो भी सेपरेटिस्ट मूवमेंट है उनको सपोर्ट करना स्टार्ट किया, फिर क्रीमिया को अनेक्स कर लिया, हर एरिया से चारों तरफ जो है वो यूक्रेन को अपने अंडर करने की कोशिश की। तो इस आर्टिकल का कंक्लूजन यही है कि नाटो ऑर्गेनाइजेशन का जो एक्सपेंशन है वो इस कन्फ्लिक्ट का मेन कोज है। तो जब भी जो भी डिस्कशन हुआ उसमें कहीं भी ये नहीं बोला गया कि नाटो ऑर्गेनाइजेशन का एक्सपेंशन नहीं होगा। अगर ऐसा बोला जाता तो हो सकता है कि ये वॉर जो है वो नहीं होता। यहाँ पर जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को लेकर के है। यहाँ पर अभी हमने देखा कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की जो फॉर्मर एमडी है उनके ऊपर कुछ इरेगुलरिटीज़ के आरोप लगते हैं, former MD and CEO Chitra Ramakrishna. तो यहाँ पर ये बताया गया है कि 190 पेज का एक ऑर्डर पास किया गया है सेबी के द्वारा कि जो मिस रामकृष्णा है इसके बाद में उनके जो प्रेडेसेसर है रवि नारायण और former group operating officer Anand Subramaniam, इन सभी के ऊपर जांच की जाएगी और देखा जाएगा कि ये कुछ फ्रॉड केसेस में तो शामिल नहीं है, फिर इसके बेसिस पर उनको रेगुलेट करने की बात की जाएगी। तो यहाँ पर जब ये रामकृष्णा, मिस रामकृष्णा का ये इशू सामने आया तो यहाँ पर मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशंस की बात की गई कि इकोनॉमी के लिए कितनी ज़रूरत है और इनको किस तरीके से रेगुलेट किया जा सकता है। तो 2010 से पहले आरबीआई गवर्नर बिमल जालान जो हैं उन्होंने एक कमेटी को हेडशिप किया था और उन्होंने ये सारी बातें बोली थी अपनी रिपोर्ट में कि इस तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर को अगर हमें आ, कुछ बेसिक अंडरलाइक फ्रेमवर्क ऐसा होना चाहिए इस सिस्टम के लिए, कुछ ऐसे फीचर्स होने चाहिए ताकि मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर जो टर्म है उनको हम क्या कर सकें, फंडामेंटल फैसिलिटीज़ दे सकें, इस मार्केट को सर्व करने के लिए कुछ ऐसा सिस्टम उनके लिए डेवलप कर सकें ताकि जो भी चीज़ें हैं उन चीज़ों को सॉल्व किया जा सके। ओके, तो ये आज के the Hindu की इम्पोर्टेंट न्यूज़ थी। नेक्स्ट यहाँ पर जो न्यूज़ है वो बता रखा है कि देखो गुजरात का जो दीसा जो शहर है वहाँ पर जो एरिया है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पोटैटो का प्रोडक्शन होता है, तो लास्ट पेजेस पर यहाँ पर शो कर रखा है, ये देखो इमेज के थ्रू यहाँ पर बता रखा है। यहाँ पर जो आर्टिकल है उसमें कुछ प्रोफाइल्स के बारे में बताया है। आप सभी को पता है अभी नवाब मलिक काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, महाराष्ट्र गवर्नमेंट के मिनिस्टर, उनको अरेस्ट किया गया कि उनके दाऊद के साथ में कुछ रिलेशंस उनके सामने आ रहे हैं। और यहाँ पर मैन ऑफ इकोनॉमिक सुतराज संजीव सान्याल उनके बारे में बताया गया है। ओके, यहाँ पर जो आर्टिकल है वो एमएससी म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के बारे में है कि प्रेजेंट टाइम में ये जो प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस जो है वो पीस को पीस को लेकर के जो थ्रेट मिल रही है उनको लेकर के जो लीडर्स हैं वो किस तरीके से अपने ब्रेन स्टॉर्मिंग करें कि जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व किया जा सके, ये जो वॉर है। ओके, अभी लेटेस्ट एडिशन जो है उसको अज्यूम किया गया था ताकि यूक्रेनियन जो प्रेसिडेंट है उनको अपील करने की कोशिश की गई कि रशियन इन्वेजन में हम आपकी हेल्प कर सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम है उसको मिल बांट करके हम सॉल्व कर सकते हैं। तो म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस जो है, ये वर्ड जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.